Preview.
नमस्कार, अली बोलेगा में आप सबका स्वागत है। मेरे साथ इस समय मौजूद है वंचित बहुजन आघाड़ी के महाराष्ट्र प्रवक्ता फारुख अहेमद साहब। फारुख अहेमद साहब एक बहुजन दलित आघाड़ी के अंदर एक मुस्लिम चेहरा है और एक तेज़ तर्रार नेता के रूप में माने जाते हैं। तो इनसे सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। फारुख साहब, आपका स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका और आपके सभी दर्शकों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, जय भीम, नमस्ते।
फारुख साहब, ऐसा क्या होता है कि दलित, बहुजन, मुस्लिम बड़ी उम्मीद के साथ अपने नेताओं की तरफ देखते हैं और लेकिन बाद में उनको ऐसा महसूस होता है कि हम ठगे गए। ये ऐसे बार बार कई बार वो ठगे जा चुके हैं। इस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, मुझे क्या लगता है कि हमने किसी प्रोग्राम को फॉलो करना चाहिए, कोई आइडियोलॉजी को फॉलो करना चाहिए। किसी शख्स को महदूद तौर पे हम हमेशा फॉलो नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो हमको लगता है कि आवाम के फ़लाही की नीयत से लोगों के बेहतरी के लिए जो काम कर रहे हैं, ऐसी क़यादतों को हमको तब तक उनके साथ रहना चाहिए जब तक हमको उनका सफ़र लोगों की भलाई वाला दिखता है, लोगों के खैर में दिखता है। लेकिन जब ये लगने लगेगा कि नहीं, ये तो अपने मफाद में काम कर रहे हैं, आवाम के साथ की उनकी जो वाबस्तगी है उसमें कुछ तक, तक दिक्कतें हैं और वो अब आवाम के हक़ में काम नहीं कर रहे हैं, आवाम को चाहिए कि उनको पटकनी भी देनी चाहिए। और ये मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि ये ऐसी हमारी कौमें हैं, चाहे पिछड़ा समाज, एससी समाज हो या मुस्लिम समाज हो, लोग चाय के जले हुए होते हैं लेकिन अपनी कौमें छाछ की जली हुई है। तो अब ये किस पे एतबार करें, इसलिए बड़ा वक्त लग जाता है। लेकिन चंद अच्छे कार्यकर्ता हमारे जैसे जो कौमी फलाही के लिए एक ऐसी मूवमेंट में आए हैं जहां हम ये जानते हैं कि अकेले कोई भी समाज, एक कौम कभी भी चुनावी राजनीति को पार नहीं कर सकती है, तो अलग अलग तबकों को साथ लिए बिना हम कोई बड़ी कामयाबी हासिल नहीं करेंगे। ये फ़िक्र से हमारे जैसे कार्यकर्ता जो काम करते हैं, इनको बड़ी दिक्कत होती है कि चंद मुट्ठी भर ऐसे मफाद परस्त नेताओं ने कौम को इस तरीके से धोखे दे दिए कि अब कौम अच्छे कार्यकर्ता पे भरोसा नहीं करती। तो हमको भी बीस बीस पच्चीस पच्चीस साल लग जाते हैं अपने आप को साबित करने के लिए।
फारूक भाई, आपने कहा कि कुछ मौका परस्त लोग जो बार बार धोखा दे देते हैं, तो क्या आप भी धोखा खा चुके हैं? जी, कि पिछली बार आपने लोगों को साथ लिया था, लेकिन जो कुछ हुआ है ये आपको पता है महाराष्ट्र की राजनीति के अंदर, कि उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, मैं मुख्तसर में भी अगर कहूँ तो आपको मुझे थोड़ा वक्त देना पड़ेगा इस सवाल के जवाब के लिए कि इस मुल्क के अंदर, इस मुल्क की जमहूरियत के लिए संविधान के रूप में एक ऐसा निज़ाम यहाँ पे क़ायम किया गया जिसमें फ़िरका परस्तों को कोई जगह नहीं है, जिसमें करप्ट लोगों को कोई जगह नहीं है और वो संविधान ऐसा है जो सभी तबकों को हक और इंसाफ दिलाने का काम करता है। और वो संविधान के निर्माता के परिवार से जुड़े होने के बावजूद अली जनाब एडवोकेट प्रकाश अंबेडकर साहब एक ऐसी क़यादत है जो इन कांग्रेस, एनसीपी और सेना भाजपा जैसी ताकतों के ख़िलाफ़ में अकेले लड़ते हैं और वो चाहते हैं कि हम अपने तबकों की ख़ुद की सियासत खड़ी करें। पिछड़े तमाम जितने भी पसमानदा तबके हैं वो एकजुट होकर अपनी क़यादत खड़ी करें। आप जानते हो कि देखो दलित के नाम पर कई ऐसे नेता हैं जो स्टेट में भी और नेशनल पॉलिटिक्स में भी बड़े बड़े अहदों के ऊपर बैठे हुए हैं, लेकिन इन सबको ठुकरा कर अली जनाब प्रकाश अंबेडकर साहब एक ऐसी क़यादत लाना चाहते हैं। और उन्होंने ये बात साफ साफ कही थी कि जब हम वंचित बहुजन आघाड़ी फॉर्म कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि मुसलमानों का पॉलिटिकलाइजेशन हो, उनका राजनीतिकीकरण हो, उनको सियासी एतबार से मुस्तकबिल की सियासत उनके फलाई की बने, इसलिए उन्होंने मुस्लिम तबकों को साथ लिया। उन तबकों में जब उन्होंने छोटे छोटे जितने भी संगठन जुड़े, उन संगठनाओं को जोड़ा, पार्टियों को जोड़ा और उनको साथ लेकर काम किया। और उनकी क्या नीयत थी, वो क्या कहना चाह रहे थे? वो ये कहना चाह रहे थे कि जब तमाम वंचित तबके जो अकेले शेड्यूल कास्ट नहीं है, अकेले शेड्यूल ट्राइब नहीं है, अकेले ओबीसी नहीं है, अकेले मुसलमान नहीं है, लेकिन तमाम वंचित schedule caste, schedule tribe, micro OBC, OBC और मुसलमान अगर एकजुट हो जाएगा तो हम एक बड़ी लड़ाई भी जीत सकते हैं। यही वो कह रहे थे। इसलिए उन्होंने बहुजनों में के वंचितों को साथ लेकर आगाड़ी बनाई।
क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि उन्होंने नेताओं को साथ लेने की कोशिश की, मुसलमानों को, या जैसा कि आप कह रहे हैं कि ट्राइब्स वगैरह जो भी है उनको साथ नहीं लेने की, मतलब साथ में उन तक जा वो नहीं पहुंच पाए या जुड़ नहीं पाए, बल्कि नेताओं को उन्होंने साथ लिया और यहीं पर वो धोखा खा गए, ऐसा आपको लगता है?
कोशिश थी उस वक्त, इतना वक्त नहीं था जब ये बनी थी, उसके बाद दो ही महीने पे तीन महीने पे लोकसभा थी, तो तब जो जो साथ आते गए लेते गए। लेकिन आपकी बात एक लिहाज से बहुत सही है कि नेताओं को साथ में लेने से समाज साथ नहीं आता है, कम से कम हर समाज में तो ऐसा नहीं है। लोकसभा में बैरिस्टर ओवैसी साहब हमारे साथ थे, उन्होंने हमारी कई सभाओं में प्रचार करने के बावजूद वहाँ का बड़ा जो वोटर था मुसलमानों का, उसने लोकसभा के वक्त में मोदी को रोकना है बोल के कांग्रेस को एनसीपी को वोट किया था। ये बात आप और हम जानते हैं। तो नेताओं को साथ में लेने से समाज नहीं आया, ये बात दुरुस्त है, इसलिए हम अब उसको ज़्यादा करेक्ट कर रहे हैं। अब हमको पाँच साल का वक्त है तो अल्हम्दुलिल्लाह अब हम आवाम को साथ ले रहे हैं, अब हम लोगों में जा रहे हैं, अब हम मुस्लिम समाजी लीडर्स को साथ ले रहे हैं। आप देखते हैं औरंगाबाद में बड़ी तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान जुड़े हैं, बड़े बड़े एहतजाज औरंगाबाद में मुसलमान कर रहे हैं। और ये हाल अभी महाराष्ट्र में नांदेड़ हो, मुंबई हो, अकोला हो, बड़ी तादाद में मुस्लिम हमसे जोड़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
फारूक साहब, कहा जाता है कि दूध का जला जो है तो छाछ भी फूक कर पीता है, क्या आप फिर से ओवैसी साहब के साथ जाना चाहेंगे आप लोग?
अब आप बोलिए दूध का जला छाछ फूक के पिएगा, हम तो छाछ के जले हुए हैं। हाँ, अब आप बताइए मुझे कि छाछ के जले हुए कहाँ जाएं? इसलिए अब हमने सोचा है कि आवाम के साथ जाएंगे और हम चाहते हैं कि मुस्लिम आवाम को एक मौका हमको देना चाहिए। औरंगाबाद की जो आवाम है वो बड़ी इनकलाबी आवाम है और बड़ी हिम्मत वाली है। वो हमेशा नए नए तजुर्बे करती है, जो उनको साथ देता है उसको साथ रखती है। और जब उनको लगता है कि कांग्रेस धोखा दे रही है तो कांग्रेस को पटके औरंगाबाद से ही पहली बार अक्सरियत मुसलमानों में अक्सर ही मुसलमानों ने दी है, एनसीपी को भी पटकी दी है। और ऐसे अगर गलत तजुर्बे आएंगे तो जो गलत करेगा, चाहे हम भी हैं तो हमारे को भी पटके देंगे, लेकिन मौका हमको अभी नहीं मिला है। हम चाहते हैं कि औरंगाबाद के अवाम वंचित बहुजन आघाड़ी को एक मौका दे।
फारूक साहब, जहाँ तक मेरी मालूमात है, आप ही के शहर से जो है तो एमआईएम ने शुरुआत की थी, तो क्या आप इस बार जो है तो एमआईएम को पटकी देने के लिए आप पूरी तरीके से मैदान में आ चुके हैं?
नहीं, एमआईएम को पटकी देने नहीं देने का सवाल नहीं आता, एमआईएम के साथ कोई कंपटीशन का सवाल नहीं आता। एमआईएम ने भी सरमाया सियासत के ख़िलाफ़ में एक विकल्प के तौर पे पेश किया। औरंगाबाद की आवाम ने आ, उनको एक मौका दिया, दो मौके दिए, तीन मौके दिए, उनको महानगर पालिका में मौका दिया, विधानसभा में मौका दिया, लोकसभा में मौका दिया। आवाम उसका ऑडिट भी करती है और ऑडिट के हिसाब से पसंद नापसंद करने का फैसला आवाम का है। हम उनको कॉम्पिटिटर या हम उनको अपने मुखालिफ बिल्कुल नहीं मानते हैं, लेकिन हम ये ज़रूर मानते हैं कि कांग्रेस एनसीपी का विकल्प होना चाहिए और हम कांग्रेस एनसीपी का एक विकल्प है जो इंशाअल्लाह हम पिछड़े तबकों को लेकर मुसलमान अगर साथ आएंगे तो जब हमने सबसे बड़ी लड़ाई एमपी की सीट भी अगर जीती है तो इंशाअल्लाह कॉरपोरेशन में हुकूमत भी आ सकती, क्या नहीं हो सकता। अगर औरंगाबाद के मुसलमानों ने एक जैदी का मुजाहरा अगर महानगर पालिका में कर दिया और तमाम वंचित तबके जो आली जनाब प्रकाश अंबेडकर साहब के साथ ताकत से खड़े हैं, तमाम ओबीसी तबके बहुत बड़ा तादाद है ओबीसी की जो बाड़ा साहब के साथ खड़े हैं, अगर हमारे मुसलमान भी एक जैदी का मुजाहरा करके साथ आएंगे तो इंशाअल्लाह चालीस तीस पैंतीस चालीस सालों से शिवसेना जो महानगर पालिका पे कब्जा बनाए बैठी है, सादा पानी नहीं पिला रही है, इंशाअल्लाह उसको उखाड़ के फेंकेंगे।
तो ये थे फारुख अहेमद साहब, जिन्होंने बड़े साफ गोई के साथ कुछ बातों को स्वीकार भी किया है कि वंचित आघाडी ने नेताओं को जोड़ने की कोशिश की, पब्लिक तक या लोगों तक वो पहुंचने में उतनी तरीके से कामयाब नहीं हो सके क्योंकि वक्त भी उस समय बहुत कम था।
नहीं हो सकती थी। हाँ, आप।
लेकिन इस बार नेताओं से ज़्यादा लोगों पर भरोसा किया जाएगा, लोगों तक पहुंचाया जाएगा और उनके इसी कार्य के लिए मैं उनको शुभकामनाएं देता हूं। नमस्कार।